भायू और भेनों भारत का टीका करान अभियान बहुत ही मानविय और महत्वपूर्ण सिध्धानतों पर आधारित है जिसे सबसे ज़्यादा जरूरी है उसे सबसे पहले करोना का टीका लगेगा जिसे करोना संक्रमन का रिक्स्क सबसे ज़्यादा है उसे पहले टीका लगेगा जो हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेस हैं, अस्पताल में सफाई कर्मी हैं, मेडिकल, पेरामेडिकल स्टाफ हैं, वो कॉरोना की वैक्सिन के सबसे पहले हकदार है चाहे वो सरकारी अस्पताल में हो, या फिर प्रावेट में, सभी को ये वैक्सिन प्राफ्विक्ता पर लगेगी इसके बाद उन लोगों को टिका लगाया जाएगा, जिन पर जरूरी सेवाओं और देश की रक्षा या कानूर ववस्ता की जिम्मेदारी है जैसे हमारे सुरक्षा बल हो गए, पुलीस कर्मी हो गए, फाइर ब्रिगेड के लोग हो गए, सफाई कर्मचारी हो गए, इन सभी को ये वैक्सिन प्राफ्विक्ता पर लगेगी और मैंने जैसा पहले भी कहा है, इनकी संख्या करीब करीब तीन करोड होती है इन सभी के वैक्सिनेशन का खर्च भारत सरकार द्वारा उठाया जाएगा साथियों, इस टीका करण अभियान की पुक्ता तैयारियों के लिए राज्य सरकारों के सहयोग से देश के कोने कोने में ट्रायल्स किये गए हैं, ड्राय रंस हुए हैं, विशेश तोर पर बनाये गए कोविन डिजिटल प्लेटफोर्म में टीका करण के लिए रेजिस्ट्रेशन से लेकर ट्रेकिंग तक की व्यवस्ता है, आपको पहला टीका लगने के बाद दूसरी डोज कब लगेगी, इसकी जानकरी भी आपके फोन पर दी जाएगी, और मैं सभी देश वाश्यों को ये बात फिर याद दिलाना चाहता हूं कि कोरोना वैक्सिन की दो डोज लगनी बहुत जरूरी है, एक डोज ले लिया और फिर भूल गए, ऐस्या गलती मत करना, और जैसा एक्सपर्ट कह रहे हैं, पहली और दूसरी डोज के बीच लगभग एक महिने का अंतराल भी रखा जाएगा, आपको ये भी याद रखना है कि दूसरी डोज लगाने के दो हपते बाद ही आपके शरीर में कोरोना के विरूद जरूरी शक्ति विक्सित हो पाएगी, इसलिए टीका लगते ही आप असावधानी बरतने लगें, मास निकाल कर रख दें, दोगज की दूरी भूल जाएं, ये सब मत करिएगा, मैं प्रासना करता हूँ, मत करिएगा, और मैं आपको एक और चीज बहुत आग्रस से कहना चाहता हूँ, जिस तरह धैरिये के साथ आपने कोरोना का मुकामला किया, वैसे ही धैरिया अब वेक्सिडेशन के समय भी दिखाना है, साथियों, इत्लिहास में इस प्रकार का और इतने बड़े स्तर का टिका करना भ्यान पहले कभी नहीं चलाया गया है, ये भ्यान कितना बड़ा है, इसका अंदाज आप सिर्फ पहले चरण से ही लगा सकते हैं, दुनिया के सो से भी जादा ऐसे देश हैं, जिनकी संख्या तीन करोड से कम हैं, और भारत वैक्सिनेशन के अपने पहले चरण में ही तीन करोड लोगों का टिका करन कर रहा है, दूसरे चरण में हमें इसको तीस करोड की संख्या तक ले जाना है, जो बुजूर्ग हैं, जो गंभीर बिमारी से ग्रस्त हैं, उन्हें वो अगले वाले चरण में ठीका लगेगा, आप कल्पना कर सकते हैं, तीस करोड की आबादी से उपर के दुनिया के सिरफ तीन ही देश हैं, खुद भारत, चीन और अमेरिका, और कोई भी देश ऐसा नहीं है, जिन की आबादी इन से ज़्यादा हो, इसलिए भारत का टीका करन अभ्यान इतना बड़ा है, और इसलिए ये अभ्यान भारत के सामर्थ को दिखाता है, और मैं देश वाज़ियों को एक और बात कहना चाहता हूँ, हमारे वेज्ञानिक, हमारे एक्सपर्स, जब दोनों मेड इन इंडिया वैक्सिन की सुरक्षा और अप्रभाव को लेकर आस्वस्त हुए, तबी उन्होंने इसके इमर्जेंसी उप्योग की अनुमती दी है। इसलिए देश वाज़ियों को किसी भी तह के प्रपेगंडा अफ़ाएं दूस प्रचार से बच कर रहना है। साथियों, भारत के वैक्सिन वैज्ञानिक हमारा मेडिकल सिस्टिम भारत की प्रक्रिया की पूरे विश्व में बहुत विश्वस नेता है। और पहले से हैं, हमने ये विश्वास अपने ट्रेक रिकॉर्ड से हासिल किया है। मेरे प्यारे देश वाज़ियों, हर हिंदुस्तान इस बात का गर्ब करेगा। कि दुनिया भर के करीब साथ प्रतिशत बच्चों को जो जीवन रक्षक टीके लगते हैं, वो भारत में ही बनते हैं। भारत की सक्त वैज्ञानिक पक्रियाओं से ही होकर के गुजरते हैं। भारत के वैज्ञानिकों को और वैक्सिन से जुड़ी हमारी विश्वसग्यता पर दुनिया का इविश्वास मेड इन इंडिया कोरोना वैक्सिन में और मजबुत होने वाला है। इसकी कुछ और खास बाते हैं, जो आज मैं देश्वास्यों को जुरूर बताना चाहता हूं। ये भारतिय वैक्सिन विदेशी वैक्सिनों की तुलना में बहुत सस्ती हैं और इनका उप्योग भी उतना ही आसान है। विदेश में तो कुछ वैक्सिन ऐसी हैं, जिसकी एक डोज पांच हजार रुपिया तक में हैं, और जिसे माइनस सेवन्टी डिग्री तापमान में फ्रीज में रखना होता है। माइनस सेवंटी डिग्री वहीं भारत की वैक्सिन ऐसी तक्रीक पर बनाई यही है जो भारत में बरसों से ट्राइड और टेस्टेड है इस वैक्सिन स्टोरेज से लेकर ट्रांसपोर्स्टेशन तक भारतियस थीतियों और परिस्थितियों के अनुकूल है यही वैक्सिन अब भारत को कोरोना के खिलाब लड़ाई में निरिनायक जीत दिलाएगी साथियों कोरोना से हमारी लड़ाई आत्म विस्वास और आत्म दिर्भरता की रही है इस मुश्किल लड़ाई से लड़ने के लिए हम अपने आत्म विस्वास को कमजोर नहीं पढ़ने देंगे ये प्राण हर भारतिये में दिखाई दिया है संकत कितना ही बड़ा क्यों नहों देश वास चोने कभी आत्म विस्वास खोया नहीं जब भारत में कोरोना पहुचा तब देश में कोरोना टेस्टिंग की एक ही लेप थी हमने अपने सामर्थ पर विस्वास रखा और आज 2300 से ज्यादा लेप्स का नेटवर्क हमारे पास है हुआ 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 है